Dhanraj shorthand and computer training academy उच्च एवं सेशन न्यायालय स्टेनोग्राफर legal hindi dictation प्रतिलेखन संख्या तीन, कुल शब्द आठ सौ दस, गति अस्सी शब्द प्रति minute. Be ready, three two one start. विरोधी पक्षकार संख्या एक, दो और तीन ने मुख्य प्रतिवादियों के रूप में कथन फाइल करने वाद का विरोध किया है। विराम। उक्त प्रतिवादियों ने अपने लिखित कथन में वादी के इस अभिकथन से प्रबल रूप से इनकार किया है कि उन्होंने तारीख 26 सितंबर 2008 को वाद संपत्ति से वादी को बलपूर्वक बेकब्जा किया था। विराम। उक्त प्रतिवादियों ने अपने लिखित कथन में स्पष्टतया इस कथन से भी इनकार किया है कि वादी उक्त संपत्ति का किराएदार है और वह एक किराएदार के रूप में संपत्ति पर काबिज था। विराम। वादी उक्त लिखित कथन का अन्य बातों के साथ साथ कहते हुए विरोध किया कि रघुनाथ कोयरी नामक व्यक्ति प्रतिवादी मकान मालिकों का उक्त संपत्ति का मूल किराएदार था। विराम। उक्त रघुनाथ कोयरी की मृत्यु के पश्चात उक्त किराएदारी उसकी विधवा दुर्गा देवी को न्यायगत हो गई थी। विराम। प्रतिवादी संख्या एक, दो और तीन उक्त रघुनाथ कोयरी और गौरी देवी के नातेदार होने के नाते वाद संपत्ति पर काबिज हो गए थे। विराम। वादी का वाद खारिज किए जाने पर वादी ने भारत के संविधान के अनुच्छेद 227 के अधीन वर्तमान पुनरीक्षण आवेदन फाइल किया। पुनरीक्षण आवेदन खारिज करते हुए पक्षकारों के विद्वान अधिवक्ताओं को सुना गया और अभिलेख पर की सामग्री का परिशीलन किया गया। विराम।
विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम उन्नीस की धारा छः ऐसे किसी व्यक्ति को जिसे ऐसी किसी स्थावर संपत्ति हो जिस पर वह काबिज था, विधि की प्रक्रिया के सिवाय बेदखल किया गया है, प्रतिस्थापित करने के लिए विशिष्ट प्रकार की शिकायत के लिए विशेष और दूरगामी उपचार के बारे में उपलब्ध करती है। अतः उपयुक्त अधिनियम की धारा छः का आश्रय लेने के लिए बेकब्जा कराने की तारीख को स्थावर संपत्ति के ऊपर वादी का कब्जा होना पूर्ववर्ती शर्त है। विराम। ऐसी प्रकृति की कार्यवाहियों में ऐसा कब्जा होने के बारे में हकदारी के संबंध में विवेचना करना सुसंगत नहीं। विराम। वर्तमान वाद में के वादी ने वाद संपत्ति के ऊपर अपनी किराएदारी साबित करने के लिए कतिपय दस्तावेज फाइल किए हैं, तथापि उक्त दस्तावेज वाद संपत्ति के ऊपर वादी के कब्जे को साबित नहीं करते। विराम। पैरा। उक्त दस्तावेज तारीख 25 जनवरी 2006 के किराएदारी करार प्रदर्श चार की सत्यापित फोटो प्रति है, जिसमें यह उल्लिखित नहीं है कि उक्त करार के अनुसरण में वादी को वाद संपत्ति के ऊपर कब्जा दिया गया था और किराया रसीदें भी वाद संपत्ति के ऊपर वादी के कब्जे को साबित नहीं करती। विशेषतया तब जब मकान मालिक ने स्वयं पेश होकर उक्त दस्तावेजों की सत्यता को विवादित किया है। विराम। पुलिस शिकायतें स्वयं लिखाए गए दस्तावेज हैं और किसी अन्य साक्ष्य के अभाव में ऐसे दस्तावेज सहायता नहीं करते और उक्त शिकायतें के आधार पर पुलिस वाद संपत्ति के ऊपर वादी के कब्जे के संबंध में निष्कर्ष नहीं निकाल सकती।
वादी ज़्यादा से ज़्यादा उक्त दस्तावेजों का किसी वाद में अवलंब ले सकता है या वाद संपत्ति के ऊपर अपनी किराएदारी के अधिकार को साबित करने के लिए कार्यवाही में अविलंब हो सकता है। विराम। वर्तमान वाद विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम उन्नीस की धारा छः के अधीन होने के कारण ऐसे किसी प्रश्न की परीक्षा पूर्णतया अनावश्यक और असंगत है। वादी की तारीख 2 दिसंबर 2014 को की गई प्रतिपरीक्षा से यह स्पष्ट होता है कि उसने यह स्वीकार किया है कि पूर्व में रघुनाथ कोयरी वाद संपत्ति का किराएदार था। उसने यह भी स्वीकार किया है कि वह रघुनाथ कोयरी और उसकी पत्नी दुर्गा देवी कोयरी को जमान जानता था और रघुनाथ कोयरी की मृत्यु हो चुकी है। विराम। उसने यह भी कथन किया है कि उसकी रघुनाथ कोयरी से कोई पारिवारिक नातेदारी नहीं है। उसने यह भी कथन किया है कि मकान मालिक द्वारा रघुनाथ कोयरी के विरुद्ध बेदखली वाद विवाद फाइल किया गया है। उसने अपनी उक्त प्रतिपरीक्षा में यह स्वीकार किया है कि रघुनाथ कोयरी के दो पुत्र हैं। विराम। अतः यह स्वीकृत स्थिति है कि वाद संपत्ति का किराएदार उक्त रघुनाथ कोयरी था और उसकी मृत्यु के पश्चात उक्त किराएदारी उक्त किराएदार के वारिसों को न्यायगत हो गई और इसलिए मकान मालिक ने उक्त किराएदार के विरुद्ध बेदखली वाद फाइल किया है। विराम। वादी की प्रतिपरीक्षा से यह स्पष्ट रूप से उपदर्शित होता है कि वह वाद संपत्ति का कब्जा वादी को अभिकथित बेकब्जा करने की तारीख पर वादी के पास नहीं था। विराम। जहां वादी वाद संपत्ति के ऊपर अपना कब्जा साबित करने में विफल रहा है, वहां वह विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम उन्नीस की धारा छः के उपबंधों का आश्रय लेकर उक्त कब्जा वापस लेने का हकदार नहीं है। विराम। पैरा। विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम उन्नीस की धारा छः के अधीन वाद में के वादी ने भारत के संविधान के अनुच्छेद 227 के अधीन वर्तमान पुनरीक्षण आवेदन फाइल किया है। विराम। वाद में आवेदक ने यह अभिकथित किया है कि वह उक्त संपत्ति का तीन सौ रुपये मासिक की दर से किराएदार है, जो अंग्रेजी कैलेंडर मास के अनुसार मोहम्मद इसराइल मुख्तरुल इस्लाम को देय है और तारीख 25 जनवरी 2006 के एक करार के आधार पर श्री एम जलील अब मृतक विरोधी पक्षकार संख्या छः क से छः च का हिताधिकारी है। पूर्ण विराम। आशा करते हैं आप सभी को ये Dictation पसंद आएगी, तो प्लीज़ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इस Dictation का PDF प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। Telegram चैनल पर आज का Dictation का PDF आप सभी को मिल जाएगा और बाकी इस video के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक शेयर कर दूंगा PDF का, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।